दोस्तों, मध्य प्रदेश सरकार ने प्रॉपर्टी ऑनर को एक बहुत बड़ी सुविधा दी है। अब आप अपने किसी भी जमीन को अपने आधार से लिंक कर पाएंगे। इससे जो भ्रष्टाचार होता है तहसील लेवल में आपके जमीन को किसी दूसरे के नाम से नामांतरण कई बार कर दिया जाता है, या जब आप एमपी उपार्जन में रजिस्ट्रेशन के लिए जाते हैं तो वहां पे आपको एरर आता है कि आपके जमीन से आधार नंबर लिंक नहीं है। तो इन प्रॉब्लम का यहाँ पे eKYC के बाद आपको सलूशन मिलने वाला है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपकी जमीन मध्य प्रदेश के अंदर है तो आप eKYC के माध्यम से किस प्रकार से अपने आधार को जमीन से लिंक करेंगे जिससे आपकी जमीन सुरक्षित हो जाए। तो अगर आप नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, मध्य प्रदेश के अंदर अपने जमीन को आधार से लिंक करने के लिए आप mp bhulekh की साइट में आ जाएंगे। इसमें हमारी कई वीडियो बनी हैं, अगर आप उनको देखे नहीं हैं तो जाके हमारे चैनल में देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना होगा। अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो अपने आप को as a public user registered कर लें। आईडी, पासवर्ड और कैप्चा डाल के हम सबमिट करेंगे। जैसे ही लॉगिन होंगे डैशबोर्ड इस प्रकार से आएगा। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो भूमि स्वामी आधार ईकेवाईसी का एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस ऑप्शन में हमको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पेज खुलेगा। यहाँ पे हमको जिला सेलेक्ट करना है सबसे पहले, तो आप मध्य प्रदेश के अंदर जिस भी जिला से हैं सेलेक्ट कर लेंगे। जिला के बाद आपको तहसील सेलेक्ट करना है, उसके बाद अपना गांव सेलेक्ट करना है। गांव सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए जाते हैं, भूमि स्वामी यानी नाम से, खसरा नंबर से या प्लॉट संख्या से। तीनों को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे इजी आप खसरा नंबर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप अपना खसरा सेलेक्ट करेंगे। खसरा सेलेक्ट करने के बाद विवरण देखे में क्लिक करेंगे। जैसे ही हम विवरण देखे में क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आ जाएगा आपका खसरा नंबर, उसका एरिया कितना है, भूमि का टाइप और इधर भूमि स्वामी का नाम आ जाएगा। तो इसको हमें सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे eKYC भूमि स्वामी में क्लिक करना है। यहाँ पे आप आधार नंबर या वर्चुअल आईडी दोनों में से एक डाल सकते हैं। यहाँ पे आधार नंबर डाल के OTP generate करें में क्लिक करना है। जैसे हम OTP generate करेंगे तो इस प्रकार से मैसेज आएगा कि OTP आपको भेज दिया गया है। ओके, OTP आपके रजिस्टर्ड मोबाइल में आ जाएगा। यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद जमा करें में क्लिक करेंगे। अब ओके करेंगे।
जैसे ही ओके करेंगे आपकी पूरी डिटेल, यहाँ पे नाम, एड्रेस और फोटो नीचे इस प्रकार से दिखाई देगा, आपके आधार के हिसाब से आएगा। यहाँ पे एक चीज आपको करना है, अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डाल के हम वेरीफाई में क्लिक करेंगे। इस प्रकार से वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद फाइनल सबमिट कर देंगे। अब ये देखिए कि आपका रिक्वेस्ट जो है ले लिया गया है, सफलतापूर्वक सबमिट हो गया है। आपके सबमिशन के बाद इसको अथॉराइज्ड ऑफिसर द्वारा इसको अप्रूव कर दिया जाएगा और आपका आधार आपके जमीन से लिंक हो जाएगी, जिसको आप जाके चेक कर सकते हैं।
होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।